Hello hi guys, welcome to love art and family. मैं हूँ रीनू सिंह और आज है Pichhwai chitrakala का डे एट। तो हमने ये कुछ इस तरीके से शीट ले ली है, पेपर शीट, और इसमें हम लाइनिंग कर लेंगे। तो मैंने ये जो स्केल की चौड़ाई है इसी के हिसाब से लाइनिंग कर ली है। और ये देखिए, ये मैंने जो तीन कलर लिए हैं, ब्लू, पिंक और येलो, इन तीन कलर के हम लोटस बनाने वाले हैं। और जो ग्रीन कलर है उससे ऑब्वियसली हम लीव्स बनाने वाले हैं। तो कुछ इस तरीके से हम पैटर्न बना लेंगे। ये सब मैंने घोल करके अच्छे से तैयार करके रख लिए थे। अब देखिए, ये हमने येलो कलर ले लिया, मैं थोड़ा पास कर लेती हूँ। अब देखिए, तो ये हमारा लोटस बन के तैयार हो चुका है, लेकिन वो शायद ठीक से दिखाई नहीं दे रहा, लाइट कलर है, तो मैं पिंक बनाती हूँ। तो कुछ इस तरीके से हमारा पिंक लोटस रेडी हो गया है। अब ऐसे ही हम ये दो छोड़ करके और फिर से हम ब्लू बनाएंगे, थर्ड कलर हमारा।
तो अभी हमारा ब्लू जो लोटस है वो भी रेडी है। ये देखिए, तो हमारे तीन कलर हो गए। ठीक है, अब हम इसी को आगे रिपीट कर देंगे। तो फिर से हमारा येलो लोटस तैयार होता है। और अब बारी है लीव्स की। तो कुछ इस तरीके से मैंने इसकी लीव्स बनाई हैं। अब इन टहनियों को जोड़ते चलेंगे और ये एक Aalekhan टाइप की कुछ बनाए जाते हैं बूटे, तो हम इसका भी ख्याल रखेंगे। तो मैंने स्पीड थोड़ी तेज़ कर दी है। इसको बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम लगा है, बहुत आराम से और बहुत बारीक काम है ये, तो इसमें टाइम लगता है। ये देखिए, मैं थोड़ा आराम से करके दिखाती हूँ। तो ये हमारी लीव्स रेडी हो गई हैं। ये देखिए, इसे मैं आराम से करके दिखा रही हूँ। बिल्कुल ऐसे ही और भी बनानी है। लीव्स के नीचे, फ्लावर्स के नीचे और बर्ड्स के नीचे ये बनानी है, हर टहनी के नीचे इस तरीके से। आपको जहाँ जगह दिखे, जिस तरीके से बड़ी छोटी, आप ये टोटली आपकी इमेजिनेशन के ऊपर डिपेंड करता है, आप इसको कितना खूबसूरत, कितनी अच्छी तरीके से बना सकते हैं। इससे बहुत खूबसूरती आती है इसमें। तो अब ये हम बर्ड्स बना रहे हैं। ये देखिए, इसके नीचे भी बना दिया।
इसमें जितना घुमाव देंगे और जितनी पतली टहनी बनाएंगे ये उतना ही खूबसूरत निकल करके आएगा। ये देखिए, तो ये कुछ इस तरीके से हमने पूरा रेडी कर लिया है। अब बारी है बैकग्राउंड करने की। तो बैकग्राउंड में हमने ब्लैक कलर से फिल किया है और यहाँ पर बहुत सावधानी की ज़रूरत है क्योंकि ये जो हमने बूटे बनाए हैं ना, ये बहुत पतले हैं। तो यहाँ पर हमें बिल्कुल ज़ीरो नंबर के ब्रश से और बहुत आराम से ध्यान से करना होगा, वरना ज़रा सी देर में इसके ऊपर आ जाएगा। अच्छा, आप सोच रहे होंगे कि ये अगर हमें ब्लैक कलर पूरे में करना है तो पहले फ्लैट कलर करके फिर कर सकते थे। तो ये मैंने इसलिए नहीं किया क्योंकि ये जो आप देख रहे हैं, जो मैंने फ्लावर और बर्ड्स बनाई हैं, इसमें आप देख रहे हैं बैकग्राउंड वाइट है और ये एकदम से निकल के आ रहा है, ये खूबसूरत दिख रहा है। लेकिन अगर बैकग्राउंड ब्लैक होता तो ये निकल करके नहीं आता, ये इतना खूबसूरत नहीं दिखता, इसलिए इसका जो प्रोसीजर है वो यही है। तो अब बैकग्राउंड करने में ही मुझे इतना टाइम लगा है, पूरा दिन हो गया इसको करते हुए। ये बहुत आराम से किया है मैंने, बहुत ध्यान से किया है। तो इसको आप भी अगर करें तो फुर्सत से बैठ कर के और फोकस्ड होकर के करें इसको, जल्दबाजी में ना करें, क्योंकि जितनी पतली पतली इसमें टहनियाँ हैं, ये ये देखिए बहुत ध्यान से ये करना होता है, तो वो सब ख़राब हो जाएगा। ये देखिए, ये फ्लावर्स की जो लीव्स हैं, ये इसमें जो कट्स हैं, यहाँ बहुत ध्यान रखना होता है कि ज़रा सा ब्लैक कलर ऊपर आएगा तो ढक लेगा पूरे कलर को, तो उसमें वो कट्स साफ दिखाई देंगे, तभी तो फूल निकल करके आएगा। तो वो कट्स टेढ़े मेढ़े ना हो जाएं और कलर ऊपर ना आ जाए, इस चीज़ का बहुत ध्यान रखना होता है। तो ये बहुत ही आराम से और फोकस के साथ ये करना होता है। तो इसलिए मैंने ये पूरा ना करके सेम ही काम करना है, तो पूरा ना दिखा करके मैंने बस ये पोर्शन आपको दिखाया है, बाकी पूरा करने के बाद मैं आपको दिखाऊंगी। ये देखिए पूरा कर लिया है और ये हमारा लास्ट हो चुका है। ये देखिए, तो अब मैं इसको पूरा दिखाती हूँ। ये देखिए, ये कुछ ऐसा लग रहा है। तो I hope आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आती है तो मेरी वीडियो को लाइक करें, कमेंट करें, शेयर एंड सब्सक्राइब तो ज़रूर कर दें। Thanks for watching, bye bye, tata.